भाई देखो एक बार फिर से आया शनिवार और मैं हो गया तैयार आपके लिए न्यूज लाने को, बिकॉज दोस्तों अभी WTF के एपिसोड में हम बात करते हैं पूरी टेक दुनिया के बारे में और चेक करते हैं कि क्या हुआ, किधर हुआ, कैसे हुआ, क्या नया हुआ। एंड इस एपिसोड में भी काफी सारे इंटरेस्टिंग नए नए अपडेट्स हैं, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हम करते हैं शुरुआत इसी WTF episode की। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। स्केरी फास्ट। ना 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 ना, मैं डरा नहीं रहा हूं दोस्तों, Apple ने हमको डराया था क्योंकि Apple ने अपने इवेंट का नाम रखा स्केरी फास्ट और हैलोवीन से जस्ट एक दिन पहले एक नया इवेंट लेके आ गया Apple नए नए प्रोडक्ट्स के साथ में। Let me tell you something, ये प्रोडक्ट्स वाकई में स्केरी फास्ट थे क्योंकि Apple लेके आया नई वाली M3 चिप्स, जहां पे था M3, M3 Pro और M3 Max, और इनफैक्ट नए नए प्रोडक्ट्स भी हमको मिले हैं जहां पे 14 और 16 इंचेस वाले जो मैकबुक प्रो हैं वो भी आने वाले हैं नई चिप्स के साथ में, और इनफैक्ट एक नया कलर भी है ना, गोल्ड नहीं है, मैं आपसे बात कर रहा हूं स्पेस ब्लैक की। लेकिन हाँ, अगर आप एक ऐसे यूजर हो जहां पे आपको एक जगह बैठ के काम करने में मजा आता है, तो आपके लिए भी Apple ने नया आईमैक निकाल दिया है इन्हीं नई चिप्स के साथ में। वैसे इनफैक्ट Apple और बहुत कुछ नया करने वाला है, काफी नई खबरें निकल के आ गई और इनफैक्ट टाटा ग्रुप जो है वो अभी आईफोन्स बनाने वाला है India में, मतलब भारत की पहली कंपनी बन गई है जो आईफोन्स की मैन्युफैक्चरिंग करेगी बहुत जल्दी आने वाले टाइम में। इनफैक्ट दोस्तों नए नए आईफोन्स देखो आते रहेंगे, एयरपॉड्स जो हैं उसमें भी हमको टाइप सी पोर्ट मिलने वाला है, Apple पुराने एयरपॉड्स को डिसकंटिन्यू कर सकता है। काफी सारे अपडेट्स निकल के आ रहे हैं। वैसे अपडेट्स हैं आईफोन 16 सीरीज के बारे में ऑलरेडी, अभी तो 15 नहीं मिल रहा है लोगों को, लेकिन 16 प्रो फोन्स की अगर आपसे बात करता हूं तो यहां पे एक नए टाइप का मोल्डेड ग्लास लेंस सिस्टम होने वाला है जो कि और बेटर होगा for even amazing photo quality. Jio और जीने दो या जुग जुग जियो, हम कुछ भी बोले दोस्तों, ये है पूरी टेक दुनिया के लिए कि मतलब ब्रांड्स आपस में एक दूसरे को हेल्दी तरीके से आगे बढ़ाते रहे, तो जियो और जीने दो, और जो भी कुछ नया हमारे लिए लेके आ रहा है वो भैया ऐसे ही जीता रहे और हमको नए नए प्रोडक्ट्स मिलते रहे। लेकिन इसी बीच फिर एक ब्रांड आता है जियो, और जियो ने हमको दिया है बहुत कुछ, और अभी जियो कुछ और नया लेके आने वाला है which is going to be the Jio glass. ये दोस्तों एक A R V R type का जो है वो सिस्टम होने वाला है, किसी स्लीक से चश्मे की तरह आप इसको पहनने के बाद में काफी सारे एडवांस्ड काम कर पाएंगे।
माँ, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा। माँ,
A few moments later.
माँ, मुझे सब दिखाई दे रहा।
अपने फ़ोन के साथ उसको कनेक्ट करने के बाद एंटरटेनमेंट हो या कुछ स्पेशल काम आप कर पाएंगे जियो ग्लास की मदद से। इनफैक्ट जियो अभी Jio SpaceFiber के बारे में बात कर रहा है, जहां पे सैटेलाइट की मदद से हमें इंटरनेट मिल पाएगा। मतलब यहां पे इसकी जो टेस्टिंग हुई है गुजरात में गिर में, छत्तीसगढ़ में कोरबा में या फिर जोरहाट आसाम में, हमको काफी अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। लुक्स लाइक कि पूरे India को अच्छी कवरेज देने के लिए शायद Jio SpaceFiber जल्दी आ सकता है। इट्स ऑल अबाउट टाइम। जो आज आगे है वो कल पीछे होगा और जो कल पीछे था वो परसों और भी पीछे होगा। दोस्तों यू नेवर नो भाई दुनिया में क्या होता है। लेकिन यहाँ पे सैमसंग ने अभी एक नया स्पेशल वेरिएंट निकाल दिया है। कुछ पुराने डिवाइस को याद करते हुए सैमसंग का ई सेवन हंड्रेड एक आइकॉनिक फ्लिप फोन था और उसी को एक ट्रिब्यूट देते हुए Z Flip 5 एक नए वेरिएंट में आ गया है और आपको काफी कुछ जो है वो सिमिलैरिटीज मिलने वाली हैं दोनों डिवाइसेस के बीच में। वैसे सैमसंग और भी बहुत कुछ नया नया लेके आने वाला है, जहां पे लीक्स निकल के आते हैं कि एस ट्वेंटी फोर सीरीज में सैटेलाइट कनेक्टिविटी होने वाली है और एक नया नया 200 मेगापिक्सल का आईसोसेल कैमरा होने वाला है with even better zoom.
So beautiful, so elegant, just looking like a wow. Just looking like a wow.
तो लेट्स सी कि सैमसंग क्या नया कब कहां कैसे करता है। वैसे this time it looks like कि ज्यादा दूर नहीं है, जनवरी में ही शायद हमको नया वाला सैमसंग देखने को मिल सकता है। लेट्स सी। ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे और ये बस हम स्टेटस डालते रहते हैं, रियल में दोस्ती पता नहीं दोस्तों कितनी बची है। आज के इस सोशल वर्ल्ड में आपको पता है हाउ थिंग्स आर, मतलब फोन पे बात करें या ना करें लेकिन दिन में 25 बार मीम जरूर शेयर करेंगे आपस में दोस्त। अब इसी पूरे कॉन्सेप्ट को और ज़्यादा जिंदा रखने के लिए आपको एक नया भी ऑप्शन आ गया इंस्टाग्राम के ऊपर, जहां पे आप एक साथ you know as a carousel photos या वीडियोस अपनी अपनी टाइमलाइंस पे शेयर कर सकते हैं। तो काफ़ी एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन है अगर आपको वो दोस्ती ऑनलाइन वर्ल्ड में ऐसे बनाए रखनी है, या यू कैन एंजॉय दैट। और अगर आपको बनाए रखना है अपने दिमाग का सुकून और आपको चाहिए कोई भी ऐड आपको डिस्टर्ब ना करे, तो बिना एड्स के फेसबुक इंस्टाग्राम वगैरह यूज़ करने के लिए महीने का करीब ग्यारह सौ पचास रुपये देना पड़ेगा।
फिर से आ गए रे बाबा, इधर जहर खाने का पैसा नहीं है, तू जा रे।
क्या हम देंगे? ना, चांस ही नहीं है। ऐड वाली जिंदगी बहुत है भैया, ग्यारह सौ पचास बहुत ज़्यादा होता है पर मंथ। सुबह का भूला अगर शाम को लौट आए तो उसे भूला पता नहीं कहेंगे कि नहीं कहेंगे, लेकिन एक बात तो पक्की है कि उसको गूगल मैप यूज़ करना नहीं आता, वरना लौटने में इतना ज़्यादा टाइम नहीं लगता। आई मीन दोस्तों यही है, आपको पता है, मतलब आज की डेट में we are completely dependent on maps. Most of the time जब हम कहीं जाते हैं तो मैप हमारे पास में होता ही होता है और वो काफ़ी हमारी लाइफ को आसान बना देता है। हाँ, कई बार कहीं जाके फंसा भी देता है, बट मोस्ट केसेस में इट्स वेरी हेल्पफुल। और अभी गूगल इस मैप को और अच्छा बनाने वाला है with the help of AI. काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग नई चीज़ें हमको मिलने वाली हैं, लाइक एक रूट का पूरा प्रीव्यू अलग-अलग तरीके से पूरा आपको लगेगा जैसे आप ऐसे किसी हेलीकॉप्टर में उड़ के उसको देख रहे हैं। But yes, it is limited to a certain region right now. Let's see India में ये वाला ऑप्शन कब आएगा, बिकॉज हम तो आधे इसी बात पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि भैया फ्लाईओवर पे चढ़ना है कि नहीं चढ़ना है।
Turn left.
गूगल अगर हेल्प कर देगा तो काफी मजा आ जाएगा। वैसे एट द सेम टाइम दोस्तों गूगल काफी लोगों की हेल्प करने वाला है, बिकॉज गूगल के जो ईयरबड्स हैं उसका जो एएनसी वाला फीचर है उसके थ्रू कार्डियक मॉनिटरिंग जो है वो गूगल करने का प्लानिंग कर रहा है, again with the help of AI and understanding how the blood flow is and everything. Let's see ये चीजें कब तक होती है। दोस्तों अगली खबर निकल के आती है कनाडा की तरफ से, और जी हाँ, उसी कनाडा ने अभी बैन लगा दिया है। किस पे बैन लगाया है? Chinese Apps like WeChat और कैस्परस्काई पे, गवर्नमेंट इश्यूड डिवाइसेस पे ओवर प्रिवेसी कंसर्न्स। देखो भाई, चाइना का मोस्टली सीधा सीधा सा हिसाब है कि
जो मेरा है वो तेरा है, जो तेरा है वो मेरा।
डेटा। दोस्तों नथिंग की दुनिया समथिंग से भरी है, मतलब definitely there is nothing that is having nothing inside. Nothing के पास में बहुत कुछ है हमको बताने को, नई नई चीजें जो हैं वो हमको नथिंग की तरफ से मिलती रही हैं इन द पास्ट, और अभी लगता है कि एक नया वाला फोन आ सकता है। It's going to be a mid range phone, ऐसे कुछ लीक्स निकल के आ रही हैं। तो लेट्स सी कि नथिंग का ये जो अपकमिंग मिड रेंज फोन है ये कैसा होता है, इसका नाम क्या होता है, इसके अंदर फीचर्स क्या होते हैं, और क्या इसमें भी लाइट्स पीछे लगी होंगी या नहीं, ये हमको खैर देखना होगा। लेकिन आपको जो मिलने वाला है अभी गारंटीड वो है सीएमएफ की वॉच प्रो में एक नया software update with more features and some bug fixes. तो अगर आपके पास में सीएमएफ वॉच प्रो है तो जाओ तुरंत अपडेट करो फॉर इवन बेटर फंक्शनैलिटी। बारह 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 दोस्तों ये वो डेट थी जिस दिन इंटरनेशनल विलेजर एल्बम लॉन्च हुआ था 2012 में। जी हाँ, काफी पॉपुलर गया था, और अब काफी सालों बाद दोबारा से एक चीज होने वाली है 12-12 को। ये 2023 में हो रहा है, ये 2012 में नहीं हो पाया। वो है आईकू 12 का लॉन्च। जी हाँ, आईकू 12 जो है वो कंफर्म हो गया है कि India में लॉन्च होने वाला है ऑन ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर। और हमको काफी सारे फीचर्स जो लीक हुए उनको तो मालूम ही चलता है कि इस फोन में चौबीस जीबी तक की रैम हो सकती है और हंड्रेड एक्स जूम वाला कैमरा भी हो सकता है और 200 वॉट्स की चार्जिंग भी हो सकती है। मतलब बहुत सारे इंटरेस्टिंग फीचर्स आईकू इस फोन में पैक करके लॉन्च कर देगा।
क्या? क्या बात कर रहे हैं?
ऑल्दो फोन बाहर पहले लॉन्च हो चुका होगा सेवेंथ ऑफ नवंबर को ही, बट India में आते हुए थोड़ा टाइम लगेगा। लेकिन ये फोन बन जाएगा India का पहला smartphone Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 के साथ। अब देखो, जब हम आईकू की बात कर रहे हैं तो how can we forget Vivo, क्योंकि वीवो भी अपनी वीवो एक्स हंड्रेड सीरीज को डेवलप कर रहा है। काफी सारी लीक्स निकल के आ गई हैं एज ऑलवेज। मतलब दुनिया में कुछ भी रोक सकते हो बट लीक्स कभी नहीं रोक सकते, बिकॉज बहुत बार तो कंपनीज खुद ही लीक कर देती है चाहते हुए। जी हाँ, लेकिन एनीवे लीक्स जो निकल के आई है वीवो एक्स हंड्रेड की, वो हमको ये बताती है कि इसके अंदर होने वाला है डायमेंसिटी 9300 प्रोसेसर, साथ में जो कैमरा है वो कुछ नए मेजर फीचर्स लेके आने वाला है। अब ये फोन भी देखते हैं कि India में कब आएगा, और जब आएगा तो कितने अच्छे तरीके से हमारे चमकते हुए चेहरे को कैप्चर कर पाएगा। दोस्तों दिवाली आने वाली है और आपको पता है मतलब you know what all fun it brings. मतलब जब छोटे होते तो उस टाइम पे एक बात तो क्लियर थी कि दिवाली मतलब नए कपड़े, दिवाली मतलब पटाखे, दिवाली मतलब काफ़ी सारी मिठाइयाँ और फ्रेंड्स के पास जाना और उनका आना, मतलब एक पूरा फन का माहौल होता था। अब देखो बड़े हो गए हैं, सारा फन तो है ही, लेकिन इसके साथ एक और चीज़ ऐड हो गई है इस फन में और वो है शॉपिंग। आईफोन की शॉपिंग। मतलब आपको पता है ये वो टाइम है जब डिस्काउंट्स वगैरह हमको मिल जाते हैं। तो अभी दोस्तों ऑनलाइन सेल्स जो आने वाली है ना, आपको बता देता हूं कि आईफोन 14 forty nine triple nine का मिलने वाला
इतनी खुशी मुझे आज तक नहीं।
है। तो मतलब अगर आपने वो बीबीडी के टाइम पे मिस कर दिया था तो I think this is the time now you can get iPhone 14 या इनफैक्ट और बाकी बहुत सारे प्रोडक्ट्स के ऊपर बहुत सारे डील्स डिस्काउंट्स आपको मिल जाएंगे across platforms. So go do the shopping because काफ़ी अच्छी अच्छी डील्स होती है इनफैक्ट। तो देखो प्राइस चाहे जितनी नीची हो जाए आपको कुछ तो खर्चा करना पड़ेगा ही, but let me tell you one thing जिसके लिए आपको कोई खर्चा नहीं करना पड़ेगा, एकदम फ्री होने वाला है, और वो है इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और नीचे कमेंट करना। तो सारे काम कर डालिए और एकदम खुश होके फेस्टिवल मनाइए। मैं आपसे मिलता हूं सीधा नेक्स्ट एपिसोड में काफी अमेजिंग अपडेट्स के साथ में। फिलहाल में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।